हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपने इस चैनल Accounting guruji में। हमारे बीकॉम के एग्जाम चल रहे हैं, हमारे मीन्स आपके और मेरे भी एग्जाम ही है, क्योंकि अगर हमारे स्टूडेंट के एग्जाम है तो हमारे भी एग्जाम है। और एग्जाम टाइम में बहुत ज़्यादा दिमाग थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, बहुत ज़्यादा टेंशन्स भी रहती हैं, प्रेशर्स रहता है, टारगेट बना होता है, और कुछ लोग तो इतनी टेंशन ले लेते हैं कि एग्जाम्स को छोड़कर आ जाते हैं, एग्जाम का असर पड़ जाता है। मैं सबसे पहले तो आपको आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बताना चाहता हूँ। अगर आप कोई भी एग्जाम देकर आते हैं तो प्लीज़ एग्जाम से आने के बाद उसका मैचिंग मत करिए। कुछ लोग क्या करते हैं, एग्जाम से आने के बाद क्या उसमें मैं करके आया, क्या उसमें मैं नहीं करके आया, कितने मार्क्स मेरे बन रहे हैं, इसको आकर देखते हैं। जो हम कर चुके हैं, जो हमारे हाथ में नहीं है, उसके बारे में सोचना बेकार है। और मैं आपको भी यही कहूँगा कि किसी को भी सलाह दें कि भाई ऐसा मत करें। मान लीजिए आज आप कोई पेपर दे के आए हैं, उसको जैसी दे के आए हैं उसको क्वेश्चन पेपर को उठा कर रख दीजिए। आप अपने नेक्स्ट पेपर की प्रिपरेशन करो, उस चीज़ को छोड़ दो, जो होगा ऊपर वाले पर छोड़ दीजिए। आपने अपना काम किया है, अब बाकी काम ऊपर वाले का। ऊपर वाला भी ये कहता है कि एक कदम आप चलो तो मैं आपका साथ दूंगा। आज की वीडियो का टाइटल है बीकॉम क्या सबको मिलेगा grace marks. अब बहुत सारे लोग सोचते हैं कि जैसे टेंथ में ट्वेल्थ क्लास में गवर्नमेंट जो है grace marks दे देती है, ठीक है, क्योंकि बच्चे अगर मान लीजिए 33 वाला कोई पास आउट होता है, किसी के मार्क्स 32, 31 या 30 आ गए, तो उनको ग्रेस मिलकर 5 मार्क्स 10 मार्क्स का उन्हें पास कर दिया जाता है ताकि वो नेक्स्ट क्लास में पहुंच जाए। क्या ये पॉलिसी, क्या ये स्कीम अपने ग्रेजुएशन वाले बच्चों के साथ भी चलती है? क्या ये सही है? किस किस यूनिवर्सिटी में प्रोवाइड की जाती है? आज इसके बारे में बात करने वाला हूं, तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे इस तरह की बड़ी अपडेट्स के लिए, और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जो मेरा 13 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है या जो मेरे कॉन्टैक्ट्स हैं, मैंने ये वीडियो बनाने से पहले सब जगह पता किया। भाई काफ़ी कालंदी जो आपका यूनिवर्सिटी पड़ता है दिल्ली में कॉलेज, वहाँ पर प्रोफेसर हैं, वो मेरे फ्रेंड हैं। उसके अलावा जयपुर में है ऑलरेडी, सीसीएस यूनिवर्सिटी में काफ़ी है, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में है। तो एक कम्युनिटी से मैंने बातचीत की तो एक होल सोल जो रिजल्ट निकल के आया कि भाई देखो, यूनिवर्सिटी में कोई भी यूनिवर्सिटी पर्टिकुलर जहाँ जहाँ से मुझे पता है, मैं ये नहीं कह रहा कि इंडिया में सभी यूनिवर्सिटी में ये रूल है, जहाँ जहाँ का मुझे पता है, मतलब मैक्सिमम में यही रूल है। रूल क्या है इसकी, कहीं पर भी मेंशन नहीं है कि आपको 5 मार्क्स, 10 मार्क्स, 15 मार्क्स मिलेंगे, कहीं पर मेंशन नहीं है। वहाँ पे सीधा सा एक रूल होता है जो आपको पता होना चाहिए कि मान लीजिए आप बीकॉम फर्स्ट ईयर में है और फर्स्ट ईयर में आप किसी एक सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं, 2 मार्क्स से, 3 मार्क्स से, 1 मार्क्स से, तो आप फेल होंगे, आपकी बैक आ जाएगी। आप नेक्स्ट ईयर मतलब आप सेकेंड ईयर में एडिशन ले सकते हो और आप लोगे भी, सेकेंड ईयर की प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर दोगे। साथ में आपको मिड सेशन में आपको प्रीवियस ईयर का जो पेपर में आप फेल हुए थे उसका री एग्ज़ाम देना पड़ेगा, जिसे बैक का पेपर भी कहते हैं कुछ लोग। और वो एग्ज़ाम आपको पड़ जाता है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के आसपास जब आप एग्ज़ाम्स को दोगे। आजकल सेमेस्टर सिस्टम हो गया है तो थोड़ा पहले हो जाता है, उस एग्ज़ाम्स को देकर आप चलते रहोगे। अब किसी बच्चे ने पूछा था क्या सेकंड ईयर में मैं फेल हो गया तो फाइनल ईयर में फिर से मुझे दोनों के एग्ज़ाम देने पड़ेंगे?
बिल्कुल, आप जब तक बीएड की सॉरी बीकॉम की आपको डिग्री तब तक नहीं मिलेगी जब तक आप सारी बैक्स अपनी कवर नहीं कर लेते। वैसे तो मैक्सिमम टाइम देखा गया है कि अगर किसी की एक बार बैक आती है तो वो उसे देकर पास हो जाता है। अब बात आती है grace marks क्या सबको मिलते हैं, क्या कोई प्रावधान, कोई प्रोविजन है यूनिवर्सिटीज में ग्रेस मिलने का? अभी तक डिस्क्लोज तो नहीं है, लेकिन मैक्सिमम लोगों का कहना है कि हमें मिला है। अब ये चीज़ हिडन है, यूनिवर्सिटीज़ में जो ग्रेस मिलता है वो हिडन है गाइस, क्योंकि बहुत सारे बच्चों से मैंने बात की है, अब तक मैं पढ़ा चुका हूँ। अभी रिसेंट जो मेरा बैच था उनसे मैंने बात की थी, उनका कहना है कुछ बच्चों का जो बैक बेंचर्स की टाइप में कह लो कि सर मैं तो उम्मीद ही नहीं थी मैं पास हो जाऊंगा, मैं बस कॉपी भर के आया था और मैं पास हो गया। सर मेरे बिल्कुल थर्टी थ्री मार्क्स हैं, मतलब दो पेपर मिला के मेरे सिक्सटी सेवन मार्क्स हैं, एक में थर्टी फोर एक में थर्टी थ्री। अब कैसे आए सर ये? किनारे पे किसी बच्चे के मार्क्स आना दो वजह से आ सकता है, या तो एग्जामिनर जब कॉपी चेक कर रहा हो वो जान पूछ के उसके आ, मतलब अगर वो फेल हो रहा है तो एक आध नंबर इधर उधर से दे देते हैं। मतलब ये कह सकते हो आप यूनिवर्सिटी में आ, सब कुछ इंटरनल है, कहीं पर भी डिस्क्लोज नहीं है कि आपको इतना ग्रेस मिल सकता है या कुछ। हाँ, अगर कोई बच्चा फेस हो, फेल होने वाला हो तो it depends to the examiner कि वो चाहे तो आपको मार्क्स देकर पास कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको दस नंबर, पाँच नंबर, बीस नंबर की ज़रूरत है तो उन्होंने फ्री के रख दिए। जांच हो जाती है, उनकी भी नौकरी खतरे में आ जाती है, तो ऐसा नहीं है। लेकिन यह है कि अगर कोई एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, हद से चार नंबर तक अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो यूनिवर्सिटी के रूल, कॉलेज के रूल, इन सब रूल के अगेंस्ट हो सकता है वो बच्चा पास हो जाए। बट इसके बारे में कहीं पर भी कोई रूल नहीं है, क्योंकि ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, कमेंट आया था कि सर प्लीज़ grace marks के ऊपर एक वीडियो बनाकर बता दीजिए, क्योंकि वो बच्चे ही पूछते हैं भाई ऐसे क्वेश्चन जो टेंथ में grace marks ले चुके हो, ट्वेल्थ में ले चुके हो, अब वो फ्री का राशन है जैसे बढ़ रहा है तो चलो आगे भी मिल जाए, कोरोना टाइम में मिला अब भी मिल जाए। तो इसी सोच के साथ बीकॉम में मिलता है क्या, तो मैंने आपको बता दिया। आप अपने दम पे पास होने की उम्मीद रखो। मैंने थर्टी टू मार्क्स वाले बच्चे यानी कि थर्टी टू मार्क्स पर फेल होते हुए भी देखे हैं और थर्टी थ्री पर पास हुए भी देखे हैं, वो बच्चे जिनका उम्मीद थी कि मेरे तो बीस आएंगे, मेरे तो पच्चीस आएंगे। तो सब कुछ इंटरनल है, बाकी आपको सोल्यूशन मिल चुका होगा अपनी इस वीडियो में। और भी कोई क्वेरीज आपकी है, कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट करें, हम उस पर वीडियो भी बना सकते हैं, आपको कमेंट का रिप्लाई भी हाथों हाथ दे सकते हैं। बाकी आपकी तैयारी कैसे चल रही है ज़रूर बताना। क्या हमने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ बनाई थी वो आपने पढ़ी है, देखी है, उसे अप्लाई किया एग्जाम में, उसमें से कितने क्वेश्चन आए? कुछ बच्चे अप्रिशिएट कर रहे थे कि सर आपके बताए हुए क्वेश्चंस आए हैं, यूजुअली तो इनकम टैक्स में भी आए हैं और जगह पर भी। तो बेस्ट ऑफ लक आप सभी को, इस तरह ही हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। बहुत ही जल्द ट्वेल्थ क्लास की भी कोचिंग स्टार्ट होने वाली है, अगर आपको कोई भाई वगैरह हो तो वो भी कनेक्ट करें। Thank you.